मार्केट से संबंधित पिछले वीडियो में हमने जाना कि Bertrand model क्या होता है और किस प्रकार से यह मॉडल दयाधिकार के संतुलन को दर्शाने के लिए प्रयोग में होता है। इसी क्रम में आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि सामान्य रूप से Bertrand model पर एक mathematical question बार बार परीक्षा में पूछा गया है। ये क्वेश्चन जो एमए की परीक्षा है उसमें लगभग पाँच सात बार मैंने विभिन्न जो परीक्षाओं हैं उसमें ये क्वेश्चन देखा है। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि अगर कोई mathematical question Bertrand model से संबंधित आ जाता है तो आप उसे किस प्रकार से हल करेंगे। तो यहाँ देखिए मैंने क्वेश्चन समय बचाने की दृष्टि से लिखा है कि दो फलनों का, दो फलनों के लागत फलन और मांग फलन इस प्रकार से है। Q1 हमको दे रखा है 88 eight minus four P one plus two P two, C one दे रखा है ten Q one, Q two दे रखा है 56 plus two P one minus four P two और सी टू दे रखा है एट क्यू टू। तो ऐसी स्थिति में हमें C Q one Q two की मात्रा निकालनी है, दोनों की लागत निकालनी है, दोनों में लाभ कितना होगा वह सारी चीज़ हमको निकालनी है। तो देखिए Bertrand model की हम बात करते हैं। तो यहाँ देखिए हमको दे रखा है टोटल रेवेन्यू वन बराबर होता है पी वन गुणा क्यू वन। तो टोटल रेवेन्यू वन हो जाएगा आपका पी वन गुणा 88 eight minus four P one plus two P two. तो टोटल रेवेन्यू वन हो जाएगा 88 eight P one minus four P one square plus two P one P two. और सी वन दे रखा है टोटल कॉस्ट वन, वन दे रखा है टेन क्यू वन। तो टोटल कॉस्ट वन दे रखा है टेन क्यू वन। तो यहां आप देखेंगे कि टी सी वन निकालने के लिए टी, तो टी सी वन बराबर टेन गुणा क्यू वन का मान रख देते हैं eighty eight minus four P one plus two P two. तो अब देखिए पाई, पाई वन बराबर होता है T R one minus T C one. तो क्या करेंगे, पहले टोटल रेवेन्यू लिखेंगे eighty eight P one minus four P one का square plus two P one P two minus total cost eight eight zero minus forty P one plus का ट्वेंटी पी टू, टेन से मल्टीप्लाई कर दिया। तो यह पाई वन क्या हो गया 88 और ये देखिए ये माइनस है, माइनस करेंगे तो देखिए ये पहला माइनस, दूसरा प्लस और तीसरा क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। कैसे, टीसी घटा रहे हैं तो ये वाला जो घट जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस और माइनस प्लस माइनस। तो यहां देखिए ये 88 में वो जुड़ेगा तो आएगा 128 P one माइनस फोर पी वन का square plus two P one P two, ये जोड़ चुके हैं, माइनस ट्वेंटी पी टू। अब देखिए del pi one by del P one के सापेक्ष अवकलन करें इसका तो आएगा वन ट्वेंटी एट, क्योंकि देखिए Bertrand model जो है वो कीमत को बताता है, minus four P one plus two P two is equal to zero. प्रथम अवकलन को जीरो करना है, तो हमने क्या किया, पी वन के सापेक्ष अवकलन किया तो आया one twenty eight, four P one, ये पी वन के सापेक्ष पी टू रहा, इसमें पी वन नहीं इसलिए जीरो हो गया। इसका सेकंड अवकलन करेंगे d square pi by d P one square, तो आएगा माइनस फोर नेगेटिव, इसका मतलब लाभ यहाँ अधिकतम होगा। तो अब आपका क्या है, one twenty eight plus two P two उधर जाकर फोर पी वन हो जाएगा, फोर, फोर का यहाँ एट होगा। देखिए फोर पी वन का अवकलन होगा एट पी वन, तो एट पी वन बराबर हो गया one twenty eight plus two P two, तो पी वन बराबर हो गया one twenty eight divided by eight plus two by eight P two, तो पी वन बराबर हो गया वन ट्वेंटी एट को एट से डिवाइड करेंगे तो एट वन जा एट, फोर, एट सिक्स जा forty eight plus one by four P two, ये आपका पी वन हो गया। पहला इक्वेशन आ गया। पहला इक्वेशन क्या आ गया, यहां लिख देते हैं पी वन बराबर sixteen plus one by four P two. तो हमने क्या किया, सबसे पहले टी आर वन निकाला, टी सी वन निकाला और पाई बराबर होता है T R one minus T C one. तो पहले जो उद्योग था क्यू वन और सी वन का प्रयोग करते हुए हमने इसको किया, तो ये आपका पी वन का समीकरण आ गया। अब हमको क्या जरूरत पड़ सकती है, इसकी जरूरत पड़ सकती है पाई वन की, क्योंकि अगर हम पहला अवकलन निकालेंगे तो यहां मैं पाई वन भी लिख कर रख लेता हूं। पाई वन बराबर one twenty eight P one minus four P one का square plus two P one P two minus twenty P two. क्योंकि अगर हम पहले का लाभ निकालेंगे तो यहाँ पी वन पी टू का मान रखेंगे तब निकलेगा। अब देखिए दूसरा इस प्रकार से ही हम करेंगे, उसको सेकंड को भी मैं आपको करके बताता हूं किस प्रकार से करेंगे। अब देखिए टोटल रेवेन्यू टू बराबर होगा पी टू गुणा क्यू टू, तो पी टू तो है ही, क्यू टू ये रखा है fifty six plus two P one minus four P two, और टोटल कॉस्ट बराबर होगा एट, या क्यू टू का मान रख रहा हूं, क्यू टू का मान है fifty six plus two P one minus four P two. तो यहां देखिए टोटल रेवेन्यू वन आया आपका fifty six P two plus two P one P two minus four P two square. Total cost आपका आया एट को फिफ्टी सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे Fifty six multiply by eight, that is four four eight plus sixteen P one minus thirty two P two. अब देखिए पाई टू बराबर होगा T R two minus T C two, ये देखिए टू है, ये टी सी टू, तो क्या करेंगे पाई टू बराबर fifty six P two plus two P one P two minus four P two square minus four four eight minus sixteen P one plus thirty two P two. Thirty two में फिफ्टी सिक्स जुड़ेंगे तो आएगा fifty six plus thirty two, ये आ गया आपका eighty eight P two plus two P one P two minus four P two का square minus four four eight minus sixteen P one. अब क्या करेंगे, del pi two by del P two के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो आएगा eighty eight plus two P one बचेगा माइनस एट पी टू, ये जीरो हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा क्योंकि पी टू दोनों में नहीं है। ये सेकंड इक्वेशन हो गया। डेल स्क्वायर पाई टू बटे del P two square, second अवकलन करेंगे तो आएगा माइनस एट नेगेटिव, इसका मतलब है कि यहाँ पर लाभ अधिकतम होगा। अब देखिए हमने क्या करना है, eighty eight plus two P one बराबर एट पी टू, तो एट पी टू बराबर eighty eight plus two P one, तो पी टू बराबर eighty eight divided by eight, two by eight P one, तो पी टू हो जाएगा eleven plus one by four P one, ये पी टू का मान आ गया। तो पी टू बराबर आ गया आपका eleven plus one by four P one, और पाई टू का मान आया कितना, pi two eighty eight P two plus two P one P two minus four P two square minus four four eight plus sixteen P one, ये लिख के रख लिया हमने। अब देखिए पी वन पी टू का मान इससे निकाल लेंगे, पहली की कीमत आ जाएगी, दूसरे की कीमत आ जाएगी, दोनों की कॉस्ट भी निकल जाएगी। तो ये आप देखिए इस प्रकार से हमको पहले पाई वन का करना है, दूसरी बार पाई टू का करना है। अब देखिए किस प्रकार से पी वन पी टू का मान निकालते हैं।
ये आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से आपको टी सी वन और टी सी टू निकालना है। अब देखिए हमारे पास P1 बराबर दे रखा है 16 plus one by four P two और P2 बराबर आया हमारा 11 plus one by four P one. तो देखिए P1 बराबर 16 plus one by four, P two का मान रख देते हैं 11 plus one by four P one, कुछ भी रख दो आप, P2 में P1 रख दो या P2 में P2 में P1 रख दो। तो ये आया P1 बराबर 16 plus eleven by four plus one by sixteen P one. तो क्या आएगा P one minus one by sixteen P one बराबर sixty four plus eleven upon four. तो ये आएगा fifteen upon sixteen P one is equal to seventy five upon four. तो P one is equal to seventy five upon four गुणा सिक्सटीन अपॉन फिफ्टीन, उल्टा जाएगा उधर जाकर उल्टा गुणा हो जाएगा। ये फोर टाइम्स कटा तो P1 का मान आ गया ट्वेंटी। इसी प्रकार से देखो वो एक बार और करके बताता हूँ। P2 मुझे निकालना है तो मैंने क्या किया eleven plus one by four P one का मान रख दिया sixteen plus one by four P two. Direct हम यहाँ पे कि P1 का मान ट्वेंटी रखेंगे तो आ जाएगा, या ट्वेंटी रखेंगे तो ये सिक्सटीन आ जाएगा, पर मैं एक बार और करके बता रहा हूँ। तो P2 बराबर आ गया आपका eleven plus sixteen upon four plus P two, one upon sixteen P two, multiply कर दिया तो P two minus one by sixteen P two बराबर इलेवन प्लस फोर, इसको लघुत्तम लिया सोलह, तो सोलह P two minus P two बराबर पंद्रह, पंद्रह पी टू बटे सोलह बराबर पंद्रह, तो पी टू बराबर पंद्रह गुणा सोलह डिवाइडेड बाई पंद्रह, तो पी टू का मान पंद्रह से पंद्रह कटा तो पी टू का मान आया सोलह। तो यहाँ देखिए P1 का मान आया था ट्वेंटी और P2 का मान आया सोलह, दोनों मान आ गए। अब उत्पादन की मात्रा दोनों की निकालते हैं। इस प्रकार से आप दोनों में कर सकते हैं, और मैं अगर डायरेक्ट ऐसे भी करता P2 बराबर eleven plus one by four गुणा इस P1 का मान ट्वेंटी, तो P2 बराबर आ जाता eleven plus five, P two बराबर सिक्सटीन। तो ऐसे भी कर सकते हैं। मैंने एक बार दोबारा आपको कराने की दृष्टि से वहां सोलह निकाल के दिखाया। तो ये आपका P1 P2 का मान आ गया। अब देखिए क्या करना है, अब आप देखिए Q1 निकालना है। Q1 बराबर होता है 88 minus four P one plus two P two. तो Q1 अब आ जाएगा 88 माइनस फोर, पी वन का मान है 20 प्लस टू पी टू का मान है 16। तो Q1 बराबर हो जाएगा 88 में से 80 निकलेगा और 32 जुड़ेगा, तो Q1 का मान आ गया 40। Q2 का मान निकालना है। Q2 बराबर है 56 plus two P one minus four P two. तो Q2 बराबर हो जाएगा 56 प्लस टू गुणा ट्वेंटी, पी वन का मान ट्वेंटी माइनस फोर गुणा सिक्सटीन, तो Q2 बराबर हो जाएगा 56 प्लस फोर्टी माइनस सिक्सटी फोर, तो वो आएगा 106 माइनस सिक्सटी फोर, फोर्टी टू आ जाएगा। तो Q2 बराबर आ जाएगा 42, यानी पहली फर्म के द्वारा उत्पादन किया जाएगा 40, दूसरी फर्म के द्वारा उत्पादन किया जाएगा 42। इसी प्रकार से C1 निकालना चाहें तो 10 गुणा 40 यानी पहले की कॉस्ट आएगी 400। C2 निकालना चाहें तो एट क्यू टू बराबर एट गुणा forty two that is eight thirty two, तीन सौ अट्ठाईस। ये C1 बराबर होता है टेन क्यू वन, तो टेन गुणा क्यू वन का मान 40 आया इसलिए 400। तो सी वन सी टू भी निकल गया। क्यू वन बराबर आया 40, क्यू टू बराबर आया 42। अब देखिए लाभ निकालने के लिए दो तरीके हैं, सी वन सी टू को घटा दीजिए टी सी से तो भी आ जाएगा। क्या है, सी वन बराबर है फोर हंड्रेड, सी टू बराबर है, ये देखिए बयालीस को आठ से गुणा किया, थोड़ा गलत है वहां, forty two multiply eight that is three three six, तो ये आया थ्री थ्री सिक्स, ये भी आंसर है हमारे। अब देखिए लाभ निकालने के लिए हम क्या करेंगे, दोनों के लाभ निकालने हैं। तो देखिए पाई वन, पाई वन बराबर होता है T R one minus T C one. Pi one T R one इससे निकाला था अपन ने, तो आया था eighty eight P one minus four P one square plus two P one P two minus T C one बराबर चार सौ है, टी सी वन चार सौ है, ये देखिए। तो पाई वन हो जाएगा आपका एट्टी एट गुणा ट्वेंटी माइनस फोर गुणा ट्वेंटी का स्क्वायर प्लस टू गुणा ट्वेंटी गुणा सिक्सटीन माइनस फोर हंड्रेड।
तो पहला लाभ हो जाएगा एट, एटी एट को ट्वेंटी से गुणा करेंगे, one seven six zero, twenty multiply by twenty multiply by four minus का सिक्सटीन हंड्रेड, टू गुणा ट्वेंटी मल्टीप्लाई सिक्सटीन मल्टीप्लाई टू, ये प्लस का थ्री ट्वेंटी माइनस का फोर हंड्रेड। तो कुल आएगा पहले का जो प्रॉफिट आएगा दैट इज एटी, पहले का जो प्रॉफिट आएगा दैट इज फोर हंड्रेड। देखिए Q1 और Q2 के जो मान है, Q1 का मान आया फोर्टी और Q2 का मान आया ओके, तो ten Q one, ten Q one का आएगा फोर हंड्रेड। पाई वन निकालने के लिए क्यू वन, क्यू वन और क्यू टू, क्यू टू का मान हमारे इसमें आ रहा है थर्टी टू, क्यू वन का आ रहा है फोर्टी, यहाँ तक सही है। देखिए एक बार क्यू टू का मान वापस निकालते हैं, फिर इसको चेक करते हैं। क्यू टू बराबर है fifty six plus two P one minus four P two, तो क्यू टू बराबर आ गया फिफ्टी सिक्स प्लस टू गुणा ट्वेंटी माइनस फोर गुणा सिक्सटीन, तो क्यू टू बराबर fifty six plus forty minus sixty four. Okay, मैंने यहाँ ना वन जीरो सिक्स से डिस कर दिया था इसको, तो ये आया क्यू टू बराबर नाइन्टी सिक्स माइनस सिक्सटी फोर, तो क्यू टू बराबर आया थर्टी टू। अब जो लाभ की बात है, लाभ की बात में हमने क्या करना है, टीसी टेन गुणा क्यू वन फोर हंड्रेड। तो देखिए पहला वाला eighty eight P one minus four P one square plus two P one P two minus minus ये है P one Q one T C one, T C one बराबर टेन गुणा क्यू वन फोर्टी। ओके, तो यहाँ हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो देखेंगे क्या आएगा, पाई वन बराबर T R one minus T C one, तो eighty eight multiply twenty, eighty eight multiply twenty, ये आपका प्लस का आया सत्रह सौ साठ। फिर फोर हंड्रेड मल्टीप्लाई फोर, यह आया आपका सिक्सटीन हंड्रेड। फिर two multiply twenty multiply sixteen, two multiply twenty multiply sixteen, ये आपका आ गया छः सौ चालीस। देखिए यहाँ गड़बड़ आ रही थी, सिक्स हंड्रेड फोर्टी, और दूसरा है फोर हंड्रेड माइनस का, तो पाई वन आएगा फोर हंड्रेड, पहला लाभ आ गया फोर हंड्रेड। अब देखिए दूसरा लाभ निकालेंगे, पाई टू निकालेंगे। पाई टू के लिए T R two minus T C two, T R two ये रहा fifty six Q two, fifty six P two, sorry P two plus two P one P two minus four P two square minus T C two, आठ को बत्तीस से गुणा करेंगे टू फिफ्टी सिक्स। ये देखिए एट मल्टीप्लाई क्यू टू का मान थर्टी थ्री, टू फिफ्टी सिक्स। तो क्या करेंगे, fifty six multiply sixteen plus two multiply twenty multiply sixteen minus four sixteen raise to power two minus two fifty six. Multiply करेंगे, फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई सिक्सटीन, पहला वाला आएगा एट नाइन्टी सिक्स, वापस करके देख लेते हैं, फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई सिक्सटीन, दूसरा आ रहा है two multiply twenty multiply sixteen, that is also six forty. Sixteen multiply sixteen multiply four, that is minus ten two four, two fifty six. तो रिजल्ट आया टू फिफ्टी सिक्स, तो पाई टू आया टू फिफ्टी सिक्स। इस प्रकार से देखिए, यदि कोई Bertrand model से संबंधित कोई भी mathematical question आता है तो आप स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो बहुत आसानी से उस mathematical question को कर पाएंगे। जैसा कि हमने बहुत कम स्पीड से इसमें कराने की कोशिश करी है, कोई भी सवाल आए, मैक्सिमम बार यही सवाल आया है, इसलिए मैंने इसी सवाल को लिया है। कई बार राजस्थान यूनिवर्सिटी के पेपर देखे हैं, सीकर यूनिवर्सिटी के पेपर देखे हैं, बहुत सारी राजस्थान की यूनिवर्सिटी में बार बार यही क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, तो इसीलिए मैंने इस सवाल को लिया है। मैं समझता हूँ इस डेरिवेशन के माध्यम से आप समझ पाए होंगे कि Bertrand model से संबंधित यदि कोई सवाल आ जाता है तो किस प्रकार से उसको हल करना है। धन्यवाद।